दित्य विश्वय यूद में अपनी वीर्ता का लोहा मनवाते हुए पैर गवाचो के जाबाज को विकलांगता पेंसन का इंतजार दित्य विश्वय यूद में अपनी वीरता का लोहा मनवाते हुए ओपरेशन के दोरान अपना पैर गवाने वाले जुन्जनु जिले के एक जाबाज वयोवर्थ सेनिक को अब भी विकलांगता पेंशन का इंतजार है आखिर क्या है सेनिक की दर्दबरी कहानी आईए जानते हैं सिपाही बलवन चिंग इन्हें 1943 में 3.1 पंजाब रेजिमेंट में सामिल किया गया था 15 दिसंबर 1944 को दित्य विश्वय युद के दोरान इटली पर हमले के दोरान एक ख़दान वी स्पोर्ट में उनका बैया पैर उड़ गया था 1946 में राजपुताना राइफल्स में स्थानांत्रित होने के बाद वे एमानने हो गए और बुनियादी विकलांगता पैंसन के साथ सेवा छोड़ दी 1972 में केंदर ने उन सभी लोगों को युद चोट पैंसन देने का प्रावधन किया जो विबिन युदों के दोरान घायल हुए थे लेकिन विश्वय युद के दोरान घायल हुए लोगों को इस से इनकार कर दिया गया इस फैसले के खिलाफ ये जाबाज ससत्तरवल नैदिकर जैपुर किस रण में गया लेकिन अभी तक इस मामले में कोई निसकर्स नहीं निकल पाया है हाली में इसी तरह के एक मामले में लखनव एए एफटी ने दित्ते विश्वय युद के दोरान घायल हुए एक अन्य सेनिक को युद विकलांगता पेंसन देने का आदेश दिया था बलवन सिंग के कानूनी वकिल करनल ACB सिंग ने बताया कि सरकार ने युद विकलांगता पेंसन का प्रावधन किया है जो कि 1947 के बाद की लड़ाई में गायल हुए लोगों और दुनिया में लड़ने वाले भारत्य सेनिकों को दिये जाने वाले अन्तिम वेतन का 100% है बलवन सिंग के विकलांगता 100% है क्योंकि उन्होंने अपना बाया पैर खो दिया था लेकिन EFT में कोई न्यायदीस नहीं है इसलिए मामला लंबित है सामान्य विकलांगता पेंसन सामान्य से सिरफ 30% है लेकिन उन्हें युद विकलांगता पेंसन दी जानी चाहिए जैसा कि गड़वाल के एक सेनिक के मामले में लखनव EFT द्वारा किया गया था युद के दिगज ने 3 साल 2 महीने और 16 साल की सेवा के बाद 11 मही 1946 को सेवा छोड़ दी थी तो क्या की लागी तारा पेर का है? क्ये चीज की लागी? इनके बेटे सुवाज सिंग ने कहा है कि परिवार को रज्य सरकार से कोई मदद नहीं मिली उन्होंने कहा कि हमें कारगिल यूद के बाद ही इसका एसास हुआ हालांकि अदालत ने कहा है कि मेरे पिता जो राज्तान के सबसे उमर दराज वैक्तियों में से एक है और दित्य विश्वय यूद में लड़े हैं यूद विकलांगता पेंसन के लिए पातर नहीं है मामला अदालत में है और हम आशा करते हैं कि उनके योगदान को कानूनी परणाली द्वारा मानेता दी जाएगी ताकि उन्हें यूद विकलांगता पेंसन मिल सके